उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ में एक जगह है कुंडा, जो हमेशा किसी न किसी वजह से चर्चा का विषय बना रहता है। कुंडा से विधायक रघुराज प्रताप सिंह उर्फ Raja Bhaiya को कौन नहीं जानता है। उनके किस्से भी सुर्खियों में बने रहते हैं। Raja Bhaiya के राजनीतिक सफर और उनके कारनामों का जिक्र समय समय पर खूब होता है। वहीं इन दिनों Raja Bhaiya एक बार फिर से सुर्खियों में आ गए हैं और वजह है उस समय के तत्कालीन D S P Zia Ul Haq की हत्या। इस मामले में गौर करने वाली बात यह है कि कुंडा में सी ओ रहे Zia Ul Haq की हत्या का रहस्य आज यानी कि दस साल बाद भी रहस्य ही बना हुआ है। दो हज़ार तेरह में प्रतापगढ़ के बलीपुर गांव में ऐसा कांड हुआ था जिससे पूरे उत्तर प्रदेश में हड़कंप मच गया, क्योंकि बात कुंडा के तत्कालीन D S P Zia Ul Haq की निर्मम हत्या की थी। ये मामला दस साल बाद भी Raja Bhaiya के गले की फांस बना हुआ है। अब एक बार फिर इस मामले में Supreme Court ने बड़ा फैसला लिया है। बता दें कि एक तरफ Raja Bhaiya का पत्नी भानवी कुमारी से तलाक का केस चल रहा है। तलाक मामले में Raja Bhaiya पर उनकी पत्नी ने गंभीर आरोप लगाए हैं। वहीं दूसरी तरफ अब एक और मामले में Raja Bhaiya की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital tv uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। इस खास प्रोग्राम पर्दाफाश में आपका स्वागत है। पर्दाफाश में आज पर्दा उठाएंगे D S P Zia Ul Haq की निर्मम हत्या से। बताएंगे कि कैसे ये केस Raja Bhaiya के लिए गले का फांस बन गया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। कुंडा विधायक Raja Bhaiya की बड़ी मुश्किलें, D S P Zia Ul Haq को किसने मारा? मामले में Raja Bhaiya की भूमिका की होगी जांच। Supreme Court ने सी बी आई को दिया आदेश। दरअसल उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ का एक कस्बा है कुंडा। कहा जाता है कि कुंडा में होने वाले चुनाव ही नहीं, अपराध भी Raja Bhaiya की मर्जी के बिना नहीं होते। हालांकि Raja Bhaiya इसे अफवाह भर मानते हैं, लेकिन इससे बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रखते। इसी कुंडा में साल दो हज़ार तेरह में सी ओ के पद पर तैनात रहे Zia Ul Haq की हत्याकांड के मामले में वह बुरी तरह से फंसते नजर आ रहे हैं। वैसे तो एक समय में Raja Bhaiya के खिलाफ पचास से अधिक मुकदमे दर्ज हुए, लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि उन्होंने कभी भी इन मुकदमों को लेकर बयानबाजी नहीं की। लेकिन जैसे ही Zia Ul Haq हत्याकांड में उनका नाम सामने आया तो उन्होंने खुद ही सी बी आई जांच की मांग कर डाली। इसके बाद सी बी आई ने जांच भी की, लेकिन वो बेदाग निकले। इसके बाद उन्हें आरोपी बनाने के लिए Supreme Court में अपील की गई और अब Supreme Court ने इस मामले को नए सिरे से जांच के लिए सी बी आई को आदेश दिया है। यानी Zia Ul Haq हत्याकांड मामले में Raja Bhaiya की मुसीबत बढ़ सकती है। ऐसे में हमारे लिए ये जानना बेहद जरूरी है कि आखिर क्या है Zia Ul Haq हत्याकांड की असली कहानी।
बता दें कि साल दो हज़ार तेरह में दो मार्च की दोपहर का समय था। कुंडा विधानसभा क्षेत्र के गांव बेंती में ग्राम समाज की जमीन की पैमाइश हो रही थी। इस पैमाइश के दौरान ग्राम प्रधान नन्हे सिंह यादव के साथ गांव के ही कुछ लोगों की झड़प हो गई। इसमें दूसरे पक्ष के लोगों ने नन्हे को गोली मार दी। मौके पर मौजूद पुलिस ने नन्हे सिंह के परिजनों के साथ मिलकर उन्हें अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। इतने में रात के आठ बज गए और पुलिस ने पोस्टमार्टम कराने के बजाय ग्राम प्रधान का शव अस्पताल में ही परिजनों को सौंप दिया। थोड़ी देर बाद पुलिस को अपनी गलती का एहसास हुआ तो सी ओ Zia Ul Haq, कोतवाल सर्वेश मिश्रा समेत अन्य पुलिस वाले शव लेने गांव पहुंच गए, लेकिन वहां पहले से जमा भीड़ आक्रोशित हो गई और पुलिस पर हमला कर दिया। संयोग से पुलिस वाले जिस गली में भागे वह संकरी गली थी। इसमें आगे आगे सी ओ और कोतवाल थे, वहीं बाकी पुलिस वाले उनके पीछे भाग रहे थे। जब पुलिस वाले गली के मुहाने पर पहुंचे तो देखा कि पहले से ही भीड़ उनका इंतजार कर रही थी। उन्हें देखकर पुलिस वाले पलटकर भागने लगे। ऐसे में सी ओ और कोतवाल सबसे पीछे हो गए। वहीं जब भीड़ की ओर से गोली चली तो सी ओ को लगी और वहीं गिर गए। केस डायरी के मुताबिक प्रधान नन्हे सिंह के भाई सुरेश यादव ने सी ओ Zia Ul Haq पर बंदूक के बट से वार कर दिया। यह बंदूक लोडेड थी, इसलिए गोली चल गई और सुरेश के पेट में ही लग गई। इससे उसकी भी मौके पर मौत हो गई। उसे गोली लगते देख नन्हे सिंह यादव के बेटे ने गोली चलाई, जिससे सी ओ की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार इस वारदात में बीस से अधिक लोग चश्मदीद गवाह थे। पुलिस ने इस मामले में कुल चार एफ I R दर्ज की थी। हालांकि इनमें किसी में भी Raja Bhaiya का नाम शामिल नहीं था। वहीं जिन लोगों का नाम एफ I R में था उन्हें गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। पुलिस इन सभी मामलों की जांच कर रही थी। कुछ दिन बाद सी ओ Zia Ul Haq की पत्नी परवीन आजाद थाने पहुंची और इस वारदात की साजिश में शामिल होने का आरोप लगाते हुए Raja Bhaiya और उनके सहयोगी गुलशन यादव, हरिओम श्रीवास्तव, रोहित सिंह और संजय सिंह और गुड्डू को नामजद करा दिया। उस समय विधानसभा की बैठक चल रही थी और Raja Bhaiya लखनऊ में थे। उन्हें जैसे ही इसकी खबर मिली वह खुद आगे बढ़े और सीबीआई जांच और खुद के लाई डिटेक्टर टेस्ट कराने की मांग कर दी, जिसके बाद सीबीआई ने मामले की जांच करते हुए साल दो हज़ार तेरह में ही ट्रायल कोर्ट में चार्जशीट लगा दिया। बता दें कि सीबीआई ने मामले में Raja Bhaiya की भूमिका को नकारते हुए कुल चौदह लोगों को आरोपी बनाया था, लेकिन ट्रायल कोर्ट को सीबीआई के चार्जशीट पर भरोसा नहीं हुआ। इसके बाद मामला Allahabad High Court पहुंच गया, जहां कोर्ट ने साल दो हज़ार बाईस में ट्रायल कोर्ट की आपत्तियों को खारिज करते हुए सीबीआई की क्लोजर रिपोर्ट को ही स्वीकार किया। इससे सी ओ Zia Ul Haq की पत्नी को धक्का लगा और वह Supreme Court पहुंच गई। अब Supreme Court ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद माना है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है।
इसलिए हाईकोर्ट के फैसले को रद्द करते हुए ट्रायल कोर्ट के फैसले पर मुहर लगा दी और कहा कि सीबीआई को इस वारदात में Raja Bhaiya की भूमिका की पड़ताल नए सिरे से करनी चाहिए। वहीं जानकारी के अनुसार Raja Bhaiya ने कहा कि वह बेगुनाह है। उन्होंने पहले भी कहा था कि मामले की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। इस बात पर वह आज भी कायम है। उन्होंने एक निजी चैनल को दिए इंटरव्यू में कहा कि वह खुद चाहते थे कि सीबीआई जांच हो और असलियत बाहर आ जाए। आप जानते हैं कि कौन थे सीओ Zia Ul Haq. दरअसल सीओ Zia Ul Haq मूल रूप से देवरिया जिले में नोनखार गांव के रहने वाले थे। साल दो हज़ार बारह में उनकी तैनाती कुंडा में हुई थी। उनकी पत्नी का आरोप है कि तैनाती के बाद से ही सीओ पर Raja Bhaiya की ओर से दबाव बनाने की काफी कोशिश की गई। खासतौर पर वह अपने खिलाफ दर्ज मुकदमों में सीओ का साथ चाहते थे। हालांकि Raja Bhaiya का कहना है कि सीओ Zia Ul Haq से उनकी केवल एक बार ही मुलाकात हुई थी और इस मुलाकात में भी उनकी कोई खास बातचीत उनसे नहीं हो पाई थी। फिलहाल इस मामले में Supreme Court ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद ट्रायल कोर्ट के फैसले पर मुहर लगा दी और कहा कि सीबीआई को इस वारदात में Raja Bhaiya की भूमिका की पड़ताल करनी चाहिए। इस तरह से अब Raja Bhaiya की इस मामले में मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। वहीं दूसरी तरफ नवंबर दो हज़ार बाईस में ही Raja Bhaiya की पत्नी bhanvi singh ने दिल्ली के साकेत कोर्ट में तलाक के लिए अर्जी दायर की थी। उन्होंने क्रूरता के आधार पर तलाक मांगा था। उन्होंने अपने ससुराल वालों पर आरोप लगाया था और कहा था कि घर छोड़ दिया है। bhanvi singh ने कोर्ट में Raja Bhaiya पर मारपीट और अवैध संबंध का भी आरोप लगाया। उन्होंने कहा था कि सितंबर दो हज़ार बीस से ही Raja Bhaiya ने उन्हें घर में आने से मना कर दिया। वहीं एक बार फिर से बीते दिनों इस मामले ने तूल पकड़ लिया था, जिसमें जीजा, साली और महारानी इन तीन नामों की खूब चर्चा देखने को मिली, जिनका सीधा संबंध था Raja Bhaiya, उनकी पत्नी bhanvi singh और साली साध्वी सिंह से। बता दें कि Raja Bhaiya का पत्नी bhanvi singh से तलाक का केस चल रहा है। इस केस के बीच में ही बीते दिनों भानवी ने राजा पर ऐसे ऐसे आरोप लगा दिए जिससे उनकी जिंदगी में भूचाल आ गया। इसकी आंच भानवी की छोटी बहन यानी Raja Bhaiya की साली साध्वी सिंह तक पहुंच गई, जिसके बाद साध्वी सिंह ने अपनी बहन bhanvi singh पर पलटवार किया और अपनी ही बहन भानवी पर एक के बाद एक कई सनसनीखेज आरोप लगा दिए। साध्वी ने तो यहां तक कह दिया कि उनकी बड़ी बहन भानवी का मानसिक संतुलन ठीक नहीं है। इस तरीके से तलाक मामले में इन तीनों की काफी चर्चा देखने को मिली और अब एक बार फिर से Raja Bhaiya की मुश्किल बढ़ती नजर आ रही है, क्योंकि प्रतापगढ़ में दस साल पहले हुई तत्कालीन DSP Zia Ul Haq की हत्या में कुंडा विधायक Raja Bhaiya की भूमिका की जांच का आदेश सीबीआई को Supreme Court ने दे दिया है। फिलहाल पर्दाफाश में इतना ही। आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहिए capital tv uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई race. Capital T V, Uttar Pradesh.